नमस्कार दोस्तों, Pre Study में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर है और डिप्लोमा वाले के लिए कहें तो बहुत ही बुरी खबर है। ठीक है, जो भी डिप्लोमा वाले सो रहे हैं, सोच रहे हैं SSC JE दे देंगे, उसमें सिलेक्शन हो जाए, अच्छी बात है, पढ़ें, लेकिन साथ में अपने हक की लड़ाई भी आप ही को लड़ना है, खुद लड़ना है। जब तक आप एक एक लोग नहीं आओगे तब तक कुछ होने वाला नहीं है। ठीक है, जो ऊपर के टॉप लीडर हैं वही नहीं कुछ कर सकते हैं, केवल वही उन्हीं का काम नहीं है। जब आप लोग साथ देंगे तब उनका भी मनोबल ऊंचा रहेगा। तो जो खबर है मैं बताने चल रहा हूँ, UPSSSC आयोग से बहुत ही बुरी खबर निकल के आ रही है। ठीक है, डिप्लोमा वालों के लिए बहुत ही बुरी खबर है और निगेटिव चीज़ें सुनाई दे रही हैं। अब आप लोग समझ रहे हो निगेटिव चीज़ों का मतलब क्या है कि बीटेक हावी हो चुका है हर डिपार्टमेंट, हर विभाग में, हर जगह वो अपने सारे हाथ पैर जितने तरीके से हो सका सब मार रहा है। और आप लोग केवल रूम में, लाइब्रेरी में बैठ के पढ़िए, साथ जब देने की ज़रूरत होती है, कहा जाता है, आप लोग आगे नहीं आते हैं। बैठ के रहिए, जब अलाउ हो जाएगा, जो लोग सोच रहे हैं अलाउ नहीं होगा, संघ है, ये है, वो है, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। जब तक एक एक लोग अपने खुद के लिए नहीं लड़ेंगे तब तक आप कुछ नहीं कर पाएंगे। अगर अलाउ एक बार हो गया ना, तो जो सोच रहे हैं बहुत लोग 4016 सीट है, तो आपको रेशियो पता होगा डिप्लोमा और बीटेक वाले कितने सेलेक्ट होते हैं। ठीक है, अंदर अंदर खेला हो रहा है भाई, अंदर अंदर खेला हो रहा है। आप लोगों को एकजुट होने की ज़रूरत है और जो ग्रुप है DEPSWA_UP, उसमें ज्वाइन होने की ज़रूरत है। ज्वाइन जब होंगे, जो कहा जाएगा उसको केवल आपको फॉलो करना है और आपको कुछ नहीं करना है। आप अपनी पढ़ाई जारी रखिए, आपको कोई नहीं बोल रहा है कि आप पढ़ाई को किनारे रख के आप आगे आइए, ये किसी ने नहीं कहा। ये सबने कहा पढ़ाई सबसे ऊपर है, उसके बाद कुछ है। लेकिन क्या आप अपने लिए आधे घंटे एक घंटे नहीं निकाल सकते हैं? क्या जरूरी, क्या आप श्योर है SSC JE में आपका सिलेक्शन हो जाएगा? उसमें BTech, MTech, IITN, MTech सब बैठते हैं, ऑल इंडिया के लड़के उसमें फाइट कर रहे हैं। यहाँ तो केवल यूपी वाले हैं और यूपी वालों में केवल जो पेट दिया है उसमें फाइट है। अगर इसीलिए नहीं जा सकते हो तो क्या कर सकते हो? अगर बीटेक अलाउ हो गया तो कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट बढ़ जाएंगे? जो डिप्लोमा वाले वीक हैं पढ़ने में, एवरेज स्टूडेंट हैं, जिनका सिलेक्शन बॉर्डर पर रहते नहीं हो पाता है, इसमें चांस पूरे होने के, लेकिन आप लोग अगर साथ नहीं देंगे अपने लिए तो क्या कर पाएंगे आप लोग? तो इसलिए मैं फिर से बोल रहा हूँ कि नेगेटिव चीज़ निकल के आई है और वो लोग पूरा अपना प्रयास कर रहे हैं। अगर आप लोग अभी भी नहीं संभले, एकजुट नहीं हुए, तो आप हाथ धो देंगे और बीटेक अलाउ हो जाएगा। मेरा यह वीडियो बनाने का यही मकसद है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर करिए और लोगों को अवेयर करिए कि अब जग जाओ, एक महीना डेढ़ महीना जग जाओ। अगर नहीं जगे तो कुछ होने वाला नहीं है, बाकी फिर पढ़ाई करते रहना। जब वैकेंसी ही नहीं रहेगी तो अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा, तो पढ़ने का मतलब क्या निकलेगा? कोई मतलब नहीं है। तो मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ कि जुड़ो, यूनिटी दिखाओ। अभी यूनिटी उस दिन ट्विटर कैंपेन था, ट्रेंड नहीं हुआ, इतने लोग ग्रुप हो यार, इतने लोग जुड़े हो, क्या कम एक दिन के लिए अपने लिए समय नहीं निकाल सकते हो?
तो मेरा सभी से हाथ जोड़कर निवेदन है कि एकजुट रहो। अगर एकजुट आने वाले एक महीने में नहीं रह गए तो बीटेक अलाउ हो जाएगा। और इतना एफर्ट वो लोग डाल रहे हैं ना, हर तरफ से प्रेशर डाल रहे हैं, अधिकारी उनके हाथ में है, ये भी मैं बता दे रहा हूँ। बड़े बड़े पोस्ट पे जो हैं सब उनके जानने वाले ही हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है, अंदर अंदर सब खेला हो रहा है। और आप लोग लाइब्रेरी में रूम पे बैठ के पढ़िए। तो बस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। बाकी आप लोग समझदार हैं, अगर अभी नहीं जगे तो फिर हाथ से निकल जाएगा।